अगर आपका भी है गला ख़राब लेकिन खांसी के दौरान आपको कफ नहीं आ रहा है और काफ़ी तेज़ गले में दर्द है, तो ये स्ट्रेप्टोकोकस इन्फेक्शन के सिम्टम हैं, जिसे कहा जाता है strep throat, जिसका treatment अगर सही समय पर नहीं किया गया तो ये आपके साथ काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर सकता है। तो चलिए जानते हैं क्या है strep throat, क्या होते हैं इसके symptoms, किस वजह से ये होता है और कैसे हम इसको ट्रीट कर सकते हैं। पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज ज़्यादा प्रेफर करते हैं इन कंपेयर टू हिंदी, तो आप इस video को सेम टू सेम इंग्लिश में देख सकते हैं मेरे दूसरे चैनल डिजीज़ मीडिया पर जाकर। video का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर आप इस video को इंग्लिश में देख सकते हैं। और अगर आप हिंदी में कंटिन्यू करना चाहते हैं तो इस video के साथ बने रहिए। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Aagam Singh Sisodiya, स्वागत है आप सभी का। देखिए, strep throat एक तरह का bacterial infection है जो कि स्ट्रेप्टोकोकस पायरोजेनीज नाम के एक बैक्टीरिया के द्वारा होता है। ये बैक्टीरिया क्या करता है, हमारे गले में जाके इन्फेक्शन कॉज करता है, जिसकी वजह से हमारा गला ख़राब हो जाता है, यानी कि सोरनेस ऑफ थ्रोट यहाँ पे देखने को मिलता है। इसकी वजह से क्या होता है, इस इन्फेक्शन की वजह से हमारे गले में सूजन आ जाती है, अंदर टॉन्सिल्स के अंदर भी सूजन आ जाती है और काफ़ी दर्द होता है। जब भी हम किसी चीज़ को निगलते हैं, जब भी किसी चीज़ को स्वॉलो करते हैं तो काफ़ी दर्द इसमें देखने को मिलता है। काफ़ी माइल्ड फीवर होता है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे इसके डेज़ बढ़ते जाते हैं, बुखार का टेम्परेचर भी बढ़ता जाता है और हमारे जो कॉम्प्लिकेशंस हो रही है, गले में दर्द है, वो भी बढ़ता चला जाता है। पर अब इसी के साथ हमारे सामने एक सवाल खड़ा हो जाता है कि कैसे पहचानें कि हमारा गला ख़राब होने की वजह strep throat है, यानी कि स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है, या फिर किसी तरह का viral infection है। देखिए, बड़ा आसान है इन दोनों के बीच में डिफ्रेंशिएट करना। देखिए, जब भी अगर आपको किसी तरह का viral infection होता है तो उसके साथ कफ ज़रूर आता है, जैसे कि नाक बहेगी, नाक जाम हो जाएगी। अगर आपका गला भी ख़राब है तो आपको जब भी आप कफ करेंगे तो कफिंग के दौरान वो म्यूकस जो बलगम है वो निकलता है। लेकिन अगर आपको strep throat हुआ है, यानी कि स्ट्रेप्टोकोकस का इन्फेक्शन आपके गले में हुआ है, तो इस दौरान आपको कोई कफ देखने को नहीं मिलेगा। ना आपकी नाक जाम होगी, ना आपकी नाक बह रही होगी, ना गले से कफ निकल रहा होगा। सिर्फ गले में बहुत तेज़ दर्द होगा, आपके यहाँ सूजन आ जाएगी। और दूसरा इम्पॉर्टेंट डिफरेंस ये है कि आप अपने गले में देख पाएंगे कि आपको रेड कलर के या येलो कलर के पैचेस देखने को मिलेंगे, जो कि सामान्य viral infection में देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन strep throat नाम के इस इन्फेक्शन में वो देखने को मिलते हैं। तो आप अपना मुंह खोल करके अपने गले में देख सकते हैं शीशे के सामने खड़े होकर के कि क्या वो रेड कलर के या येलो कलर के पैचेस आपके गले में देखने को मिल रहे हैं। और इसका होने का कारण क्या होता है कि जब भी आप किसी इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आ जाते हैं या फिर किसी ऐसी चीज़ के कांटेक्ट में आ जाते हैं जहाँ पे ये जो पैथोजेनिक बैक्टीरिया है वो प्रेजेंट होता है और ये आपके टच में आ जाता है, आपके कांटेक्ट में आ जाता है, तो ये इस तरह की बीमारी आपके साथ हो जाती है, आपका गला ख़राब होने लगता है और काफ़ी दर्द उसमें देखने को मिलता है। तो अब इतना तो जान ही लिया है कि कैसे होता है strep throat, लेकिन हमको अब इसके treatment की तरफ बढ़ना चाहिए और जानना चाहिए कि क्या होता है इसका treatment. देखिए, treatment को करने से पहले आप थोड़ा सा दिमाग को क्लियर रख के ये समझ लीजिए कि कहीं ये viral तो नहीं, कहीं ये बैक्टीरियल तो नहीं। अगर आपका गला ख़राब किसी viral infection की वजह से है तो आप उसको घर पे बड़ी आसानी से ट्रीट कर सकते हैं। एक video मैंने ऊपर आई बटन में लिंक किया हुआ है जिसमें मैंने पूरा डिटेल में बताया हुआ है कि कैसे आप घर बैठे viral infection जैसे कि कॉमन कोल्ड को घर पे ट्रीट कर सकते हैं। उसको जाकर देख लीजिए। अगर आपको कफ आ रहा है इस गला ख़राब के दौरान तो आपको ये video काफ़ी हेल्प करेगा। लेकिन अगर आपको कफ नहीं आ रहा और ये strep throat के इन्फेक्शन है तो अब आपको एक डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए। तो आप डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर क्या करते हैं, एक रैपिड स्टेप टेस्ट करते हैं। ये एक टेस्ट होता है जिससे हाथों हाथ पता लगा लिया जाता है कि ये इन्फेक्शन बैक्टीरिया की वजह से या किसी viral की वजह से। अगर वो टेस्ट नेगेटिव भी आता है तो डॉक्टर क्या करते हैं, आपका सैंपल किसी लेबोरेटरी में भेज देते हैं फर्दर जांच के लिए और दूसरे दिन रिपोर्ट आ जाती है, उसके बेसिस पे आइडेंटिफाई कर लिया जाता है। और अगर किसी को strep throat निकलता है तो डॉक्टर नॉर्मली जो एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब करते हैं, जैसे कि एजिथ्रोमाइसिन, ये एक कॉमन एंटीबायोटिक होता है गले के इन्फेक्शन के लिए जो काफ़ी जनरल पर्पज़ में यूज़ की जाती है। और भी एंटीबायोटिक्स है जैसे कि पेनिसिलिन या एम्पिसिलिन, पर उनको यूज़ करने से पहले डॉक्टर एलर्जिक टेस्टिंग भी करवाते हैं, क्योंकि एम्पिसिलिन या फिर पेनिसिलिन कई लोगों के साथ एलर्जिक रिएक्शन शो करती हैं। तो इसीलिए मेरी राय यही रहेगी कि आप एक डॉक्टर को दिखा लीजिए ताकि आपको इन बाकी परेशानियों से गुजरना ना पड़े, कुछ एलर्जिक रिएक्शंस आपके साथ ना देखने को मिले और आप एक सही ढंग से जल्दी से जल्दी रिकवर कर जाएं। तो ये थी वो छोटी सी जानकारी जो कि strep throat के बारे में मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। I hope कि आपको इस video से कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर मिली होगी। अगर आपको ये video किसी भी तरह हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ ताकि ये video जागरूकता फैला सके उन लोगों के साथ जो strep throat से पीड़ित हैं। और अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि इस तरह के video नोटिफिकेशंस आपको आगे भी मिलते रहें। तो आज के लिए कुछ इतना ही, फिर मिलते हैं अगले video के साथ।